लोकसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पत्रिका को दिए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में कई मुद्दों पर अपने विचार रखे। डिप्टी एडिटर भुवनेश जैन से खास बातचीत में PM Modi ने कहा कि उनके 10 साल के कामकाज का रिकॉर्ड देखकर और विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए देश के लोग भाजपा का समर्थन कर रहे हैं, इसीलिए लोग 400 पार का नारा बुलंद कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाया, वहां भारत का पूर्ण रूप से संविधान लागू किया। दशकों तक देश के सामने आर्टिकल 370 की ऐसी तस्वीर पेश की जाती रही जिससे लोगों को लगता था कि ये मुद्दा कभी सुलझ ही नहीं सकता। जब हमने इसे खत्म कर एक देश एक विधान का अपना संकल्प पूरा किया तो इसके आशीर्वाद स्वरूप जनता जनार्दन भाजपा को 370 सीटें जिताने की बात करने लगी। तो पहले एक भावनात्मक जुड़ाव के रूप में भाजपा के लिए 370 सीटों की बात हुई और फिर एनडीए को 400 सीटें मिलने की चर्चा होने लगी। अब की बार 400 पार के माध्यम से करोड़ों भारतीय भाजपा को अपना विश्वास प्रकट कर रहे हैं। राजस्थान में भी मैं जहां भी जा रहा हूं, हमें पिछली बार से ज्यादा जन समर्थन देखने को मिल रहा है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 10 साल पहले जब इस देश के लोगों ने उन्हें सेवा का अवसर दिया तो उनके सामने कई कठिन चुनौतियां थी। उन्हें पिछली सरकार के बनाए गड्ढे भी भरने थे और देश के विकास को गति भी देनी थी। तब हमारी गिनती फैजाइल 5 में हुई थी होती थी। हमारी अर्थव्यवस्था 11वें नंबर पर थी और उस समय की सरकार देश को ये भरोसा दे रही थी कि हम 30 साल बाद टॉप 3 में शामिल होंगे। आज भारत की पहचान दुनिया में ब्राइट स्पॉट के तौर पर की जाती है। यह अंतर इसीलिए आया है क्योंकि हमारी सरकार ने रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म करके दिखाया है। 2014 से पहले देश के गांवों में स्वच्छता का दायरा 40% से भी कम था। आज हम 100% के लक्ष्य पर पहुंच रहे हैं। हमारी सरकार से पहले एलपीजी कनेक्शन सिर्फ 50 से 55% घरों में था। आज करीब 100% घरों में गैस कनेक्शन है। आजादी के बाद 7 दशकों में देश के सिर्फ 17% ग्रामीण परिवारों तक नल से जल की सुविधा थी। जल जीवन मिशन की वजह से आज करीब 70% ग्रामीण परिवारों तक पानी पहुंच रहा है। वहीं PM Modi ने कहा कि बॉन्ड के बिना चुनाव को काले धन की ओर धकेल दिया गया। वोट बैंक ने Congress को असहाय बना दिया है। इंटरव्यू के दौरान पीएम ने कहा कि एक राष्ट्र एक चुनाव से कई फायदे हैं।